तो Friends, आज हम बनाएंगे til suji ki barfi. बहुत ही सॉफ्ट बनती है, एकदम जाते ही मुंह में ये खुल जाती है। और सर्दियों में तिल तो हमें खाना चाहिए क्योंकि तिल की तासीर जो है गर्म होती है। तो चलिए देख लेते हैं इसे हमें कैसे बनाना है। तो सबसे पहले हम गैस पर एक पैन रखेंगे और यहाँ पर मैंने एक कप सफ़ेद तिल लिया है। तिल को हम धीमी आंच पर लगातार चलाते हुए हम भून लेंगे। तिल को आपको जो है ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना है। अगर आप इसे ज़्यादा ओवर कुक कर देंगे ना तो तिल जो है कड़वे लगने लगेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसको मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए तिल को भून लिया है। तिल यहाँ पर देखिए अच्छे से फूल गया है। तो गैस को हम बंद कर देंगे और तिल को हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। तिल को अच्छे से हम ठंडा होने देंगे। वापस से हम गैस पर वही पैन रखेंगे और इसमें हम दो चम्मच देसी घी डाल देंगे। ठंड की वजह से घी जो है काफ़ी जम सा गया है तो घी को हम गर्म कर लेंगे यानी मेल्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए घी जो है अच्छे से मेल्ट हो गया है। तो अब इसमें हम सूजी डालेंगे। तो मैंने यहाँ पर एक कप सूजी ली है। सूजी आप मोटी पतली कोई सी भी आप ले सकते हैं, वैसे मैंने यहाँ पर मोटी वाली सूजी ली है। इसको हम लगातार चलाते हुए धीमी आंच पर अच्छे से हम भून लेंगे जब तक इसका कलर जो है थोड़ा सा चेंज ना हो जाए। यहाँ पर देखिए सूजी का कलर जो है चेंज हो गया है, सूजी अच्छे से भुन गई है। तो आप इस बात का ध्यान रखिएगा कि आप तेज आंच पर सूजी को बिल्कुल भी मत भूनिएगा, नहीं तो सूजी जो है जल जाएगी। आप इसको जो है धीमी आंच पर ही लगातार चलाते हुए भुनिएगा। सूजी अच्छे से लाल हो गई है। तो अब इसमें हम नारियल डालेंगे। तो जो सूखा वाला नारियल का गोला आता है ना, बस मैंने उसको कद्दूकस कर लिया है। तो आधा कप इसमें हम कद्दूकस किया हुआ नारियल डालेंगे। धीमी आंच पर लगातार चलाते हुए इसको भी हम एक मिनट तक हम भून लेंगे। तो यहाँ पर देखिए सारी चीज़ें अच्छे से भून गई हैं। तो गैस को हम बंद कर देंगे और सूजी को हम प्लेट में निकाल लेंगे। जिस प्लेट में तिल को निकाला था उसी प्लेट में हम सूजी को भी हम निकाल लेंगे, क्योंकि बाद में हमें इन दोनों चीज़ों को मिक्स ही करना है। तब क्या करेंगे, हम वापस से हम गैस पर हम पैन रखेंगे और इसमें हम एक कप गुड़ हम डाल देंगे। तो आप सारी चीज़ों को जो है एक एक कप या कटोरी से नाप करके लीजिएगा तो आपकी मिठाई जो है एकदम परफेक्ट बनेगी। और इसमें हम एक चौथाई कप हम पानी डाल देंगे और धीमी आंच पर लगातार चलाते हुए गुड़ को हम मेल्ट कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पर जो है गुड़ को छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया था ताकि गुड़ जो है आसानी से जल्दी से मेल्ट हो जाए। यहाँ पर देखिए गुड़ अच्छे से मेल्ट हो गया है। तो अब हम गुड़ में हम एक उबाल आने देंगे। तो हमें यहाँ पर जो है एक तार या दो तार की चाशनी नहीं बनानी है, बस गुड़ को जो है अच्छे से मेल्ट कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए गुड़ में एक उबाल आ गया है। तो अब इसमें हम एक चौथाई चम्मच जायफल का पाउडर हम डालेंगे और एक चौथाई चम्मच इसमें हम इलायची पाउडर डालेंगे और एक चौथाई चम्मच इसमें हम सोंठ का पाउडर हम डालेंगे। और जायफल जो है सर्दी खांसी जुकाम में बहुत ही फ़ायदा करता है और सोंठ और गुड़ का कॉम्बिनेशन खाने में बहुत ही बढ़िया लगता है। तो आप इस मिठाई में जो है सोंठ और जायफल ज़रूर डालिएगा, ये हमारे शरीर के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें हम तिल और सूजी को हम डालेंगे, जो हमने तिल और सूजी को भून करके रखा था। तो गैस की फ्लेम को आपको लो रखना है, लो फ्लेम पर इन सारी चीज़ों को आपको डाल देना है और लगातार चलाते हुए आपको इसको तब तक पकाना है जब तक कि जो है डो की तरह इकट्ठा ना होने लगे। तो आप ध्यान रखिएगा कि आपको इसको जो है धीमी आंच पर ही पकाना है, तेज़ आंच पर नहीं पकाना है, नहीं तो गुड़ जो है वो जलने लगेगा। यहाँ पर देखिए अच्छे से ये इकट्ठा होने लगा है और पैन को भी ये छोड़ने लगा है। तो बस इसे हमें इतना ही पकाना है, इससे ज़्यादा इसे हमें नहीं पकाना है। तो अब हम गैस को हम बंद कर देंगे और चलिए इसको हम फटाफट हम सेट कर लेते हैं।
इसको सेट करने के लिए मैंने यहाँ पर एक ट्रे ली है। ट्रे में हम बटर पेपर हम लगा देंगे। आप चाहें तो कोई थाली या प्लेट आप ले सकते हैं और थाली प्लेट में आप देसी घी लगा करके आप इसको जो है सेट कर सकते हैं। बटर पेपर के बिना भी ये मिठाई जो है बहुत ही अच्छे से सेट हो जाती है और निकल जाती है। तो बटर पेपर में हम थोड़ा सा देसी घी हम डाल देंगे। घी को चारों तरफ अच्छे से हम फैला लेंगे। और मैंने घी को अच्छे से जो है चारों तरफ बढ़िया से ट्रे में फैला लिया है। अब इसमें हम बर्फ़ी वाला मिश्रण हम डालेंगे और इसको जो है अच्छे से हम सेट कर लेंगे। तो सेट करने के लिए मैंने यहाँ पर जो है एक कटोरी ली है। कटोरी के पीछे मैंने थोड़ा सा देसी घी लगा दिया है। देसी घी लगाने से बैटर जो है कटोरी में चिपकेगा नहीं और इस तरह जो है कटोरी से इसको दबाते हुए अच्छे से इसको हम सेट कर लेंगे। देखिए मैंने इसको अच्छे से सेट कर लिया है। बड़ी कटोरी से अच्छे से जो है कोने कोने तक अच्छे से सेट नहीं हो रहा था, तो इसलिए मैंने छोटी कटोरी का जो है यूज किया है। अब इसमें हम थोड़े से बारीक कटे हुए हम पिस्ता हम लगा देंगे। ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसे स्किप कर सकते हैं। इसको भी हम अच्छे से हम सेट कर लेंगे। तो बड़ी कटोरी से अच्छे से जो है कोने कोने तक सेट नहीं हो रहा था, तो इसलिए मैंने यहाँ पर छोटी कटोरी का यूज़ किया है। इसको सेट करने के बाद इसको हम 10 मिनट के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो यहाँ पर देखिए 10 मिनट हो गए हैं, हल्का सा ये ठंडा हो गया। पूरी तरीके से ठंडा नहीं हुआ है, हल्का सा भी ये गर्म ही है। हल्के गर्म में ही इसको हमें कट कर लेना है, पूरी तरीके से ठंडा नहीं होने देना है। तो बर्फ़ी को हम ट्रे में से हम निकाल लेंगे और इसके किनारों को हम थोड़ा थोड़ा सा हम काट करके हम निकाल देंगे। हमारी बर्फ़ी के पीस जो है एकदम क्लीन बाहर आए। तो यहाँ पर मैंने किनारों को जो है थोड़ा थोड़ा सा काट करके निकाल दिया है। जो कटे हुए किनारे थे उसको मैंने हटा दिया है। अब इसको हम बर्फ़ी के शेप में हम काट लेंगे। आप अपनी पसंद के अनुसार इसे जो है अपने मनपसंद शेप में आप इसे काट सकते हैं। वैसे मैंने यहाँ पर इसको जो है स्क्वायर शेप में काटा है। यहाँ पर देखिए कितनी सॉफ्ट और नरम ये बर्फ़ी बन करके तैयार हुई है। आप इस बर्फ़ी को जो है एक से दो महीने तक आप इसे स्टोर करके भी रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होती है। यहाँ पर हम बर्फ़ी को हम प्लेट में हम निकाल करके हम रख लेंगे। तो I hope friends आपको आज की ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो फ्रेंड्स तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करिएगा। बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे क्लिक जरूर करिएगा ताकि मैं जब भी कोई वीडियो अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो कल मिलते हैं ऐसी ही एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.